Hi, this is Kundan Mishra before you. It's a big breaking news for all teacher aspirants. जितने भी शिक्षक बहाली में शामिल होने वाले टीचर्स एस्पिरेंट्स हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ी न्यूज़ निकल कर आज सामने आ रही है। सोमवार को उच्च न्यायालय ने एक अध्यादेश जारी किया है, जिसमें यह बताया है, स्पष्टीकरण मांगा गया है सरकार के तरफ से। जब सरकार ने दिसंबर 2019 में यह बताया था कि प्राइमरी टीचर की बहाली में डीएलएड अभ्यर्थियों को प्राथमिकता दिया जाएगा, उनकी अनुपस्थिति में ही बीएड वालों को मौका दिया जाएगा। इससे संबंधित सरकार ने यह बताया है कि यह सीधे सीधे तौर पर हमारे संविधान के अनुच्छेद 14 का उल्लंघन करता है, जिसमें भेदभाव की स्थिति को जग जाहिर किया जाता है। ये पेपर का कटिंग हम आज आपके सामने रख रहे हैं, जिसमें दैनिक भास्कर, प्रभात खबर, हिंदुस्तान, ये जो टॉप मोस्ट पेपर हैं, इनके कुछ अंश आपके सामने हम दे रहे हैं। ये दैनिक भास्कर का जो बताया जा रहा है, इसका हेडिंग दिया गया है, शिक्षक बहाली प्राइमरी स्कूलों में डीएलएड पास को ही मौका देने पर हाई कोर्ट की रोक। इसी प्रकार से प्रभात खबर का जो हेडिंग दिया जा रहा है, डीएलएड वालों पर ही विचार करने संबंधी आदेश पर रोक। मतलब सबसे पहले हम डीएलएड को प्राथमिकता दे रहे हैं, बीएड को बाद में सोचेंगे, बाद में उनके बारे में चर्चा की जाएगी। इससे संबंधित मामलों पर सरकार ने टिप्पणी की है कि ये कहीं से भी संवैधानिक नहीं है, ये सीधे सीधे भेदभाव करती है और अनुच्छेद 14 का उल्लंघन करती है। इसी प्रकार से हमारे हिंदुस्तान अखबार जो टॉप मोस्ट अखबार के अंतर्गत आते हैं, इनका भी हेडिंग यही है, शिक्षक नियोजन कोर्ट का विभाग के आदेश पर रोक। यानी कोर्ट ने जो विभाग, शिक्षा विभाग ने आदेश दिया था प्राइमरी टीचर नियोजन में डीएलएड को प्राथमिकता दिया जाए, उस पर उन्होंने टिप्पणी की है और उन्होंने स्पष्टीकरण मांगा है कि सात तारीख तक, सात सितंबर तक इससे के बारे में स्पष्टीकरण दे। हम सभी जानते हैं कि बिहार शिक्षक नियोजन प्रणाली जो अभी जो 2019 से अभी तक चल रही है, दिन प्रतिदिन इसमें नए नए मोड़, नए नए रुख, नए नए केस हमें देखने को मिलते नज़र आ रहे हैं और एक बार फिर से यही स्थिति हम देख पा रहे हैं कि कोर्ट तक ये बातें गईं और इसमें जो अभ्यर्थी हैं जिन्हें लगा कि ये हमारे लिए अन्याय हो रहा है, बीएड अभ्यर्थी, वो बीएड एकता मंच आगे की ओर आगे बढ़ें और उन्होंने कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया और कोर्ट ने शायद उनकी बातें सुनी भी। और ऐसा अब लग रहा है कि डीएलएड और बीएड की जो बातें हैं वो करीब करीब समानता को आधार देगी और शायद अगर इस पे सही से संज्ञान सरकार लेती है तो वो स्पष्टीकरण देगी। जिस।